मेरे प्यारे देश्वासियों, कुछी दिनों बात सरदार बल्लभाई पटेल जी की जन्म जन्ती 31 अक्तूबर को हम सब राष्ट्री एकता दिवस के तौर पर मनाएंगे. मन की बात में पहले भी हमने सरदार पटेल पर विस्तार से बात की है. हमने उनके विराड व्यक्तित्व के कई आयामों पर चर्चा की है. बहुत कम लोग मिलेंगे जिनके व्यक्तित्व में एक साथ कई सारे तत्म मौझूद हो. वैचारी गहराई, नईतिक साहस, राजनितिक मिलक्षनता, कृषिक छेत्र का गहरा ज्यान और राष्ट्री एकता के परती समर्पन भाव. क्या आप सरदार पटेर के बारे में एक बात जानते हैं, जो उनके सेंस अब हुमर को दर्शाती है? जरा उस लोपुरुस की छबी की कलपना कीजिए, जो राजे रजवाणों से बात कर रहे थे, पुझ्य बापु के जनांदोलन का प्रबंदर कर रहे थे, साथ ही अंग्र सरदार पटेर के बारे में कहा था, उनकी विनोध पुर्ण बाते मुझे इतना हसाती थी, कि हस्ते हस्ते पेट में बल पड़ जाते थे, ऐसा दिन में एक बार नहीं, कई कई बार होता था, इसमें हमारे लिए भी एक सीख है, परिस्तितियां कितने भी वीशम क्यों नहों, अपने सेंस अब हुमर को जिन्दा रखे, यह हमें सहच तो रखेगा ही, हम अपनी समच्छा का समाधान भी निकाल पाएंगे, सरदार साब ने यही तो किया था, मेरे प्यारे देशवासियों, सरदार पटेल ने अपना पूरा जीवन देश की एक जूरता के लिए समर्पि अपने का काम किया, उन्होंने राजे रजवारों को हमारे राज के साथ एक करने का काम किया, यह विवीतिता में एकता के मंत्र को हर भारतिये का मन में जगा रहे थे,